हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. Usually देखो, जितने भी बॉक्स ऑफिस रिजल्ट्स होते हैं मैं Movie Shuvie Express पे कवर करता हूं। उसका जो चैनल का नाम है Movie Shuvie Express है, Movie Shuvie <laughs> नहीं है। उसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी उतना ही प्यार दो जितना Movie Shuvie को देते हो। और मूवी शुवियन तो कॉमन ही रहेंगे, चाहे Movie Shuvie पे हो चाहे Movie Shuvie Express पे हो। आज जो हम बात करने वाले हैं ना, वो एक जैसे कहते हैं ना, खतरे की घंटी है किसी भी आर्टिस्ट के लिए, किसी भी एक्टर के लिए, एक्ट्रेस के लिए। जो लोग ये सोचते हैं कि अगर हम अटेंशन किसी तरीके से ग्रैब कर लेंगे तो हमारी मूवी भी चल जाएगी। मूवी का कनेक्शन कंट्रोवर्सी से, अटेंशन से कोई भी नहीं है, ये हमने साबित कर देना है आज। आ, क्योंकि कंगना मैडम को लगा था कि जो कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स वो मारती रहती हैं, जिस तरीके का आ, उनका हाव भाव हो गया है, आ, वो अब उसकी वजह से उनकी मूवीज़ भी चल लिया करेंगी। तो आपने ये देखा ही होगा कि उनका जो लॉकअप टाइप का सीरियल आया एम एक्स प्लेयर के अंदर, फिफ्टी परसेंट जनता ने यह बोला कि भाई बहुत बढ़िया है, जैसी वो शेरनी है उसी तरीके की वो टेम करके रखती है सबको, बहुत बढ़िया बात है, उनकी पर्सनैलिटी कुछ इस तरीके की है। और बहुत से लोगों को ऐसा भी लगा कि यार ये एरोगेंस है, तो बहुत से लोगों ने उसको ऐसा क्वालिफाई कर दिया arrogance. At the same time social media पे भी हमें कुछ देखने को मिला कि जहाँ पर बहुत से लोग कंगना की जो मूवी थी Dhaakad उसको सपोर्ट कर रहे थे, but at the same time उन्होंने शायद टिकट काउंटर पे कुछ नहीं किया। तो लोग सिर्फ मज़े लेके निकल लिए, लोगों को सिर्फ लग रहा था कि यार तमाशा करते रहो, हमारा एंटरटेनमेंट करते रहो, लेकिन हम मूवी वही देखेंगे जो ओरिजिनल होगी। तो बहुत से हद तक लोगों ने बोला कि ये पचासों एटॉमिक बॉम्ब से लेके कितनी ज़्यादा ब्लॉन्ड से लेके कितनी सारी मूवीज़ हैं जिसका मिक्सचर करके आप हमें कोई एक मूवी दिखा रहे हो, तो ये भी हमारे लिए एक रीमेक की तरह ही है, हम सपोर्ट ही नहीं करेंगे। और वैसे भी हमें इतना कंट्रोवर्शियल इंसान से कोई लेना देना है नहीं जब तक कुछ बहुत ही ड्रास्टिक ओरिजिनल ना हो, ऐसा इंडिकेटर आ रहा है। मैं आपको बताता हूँ क्यों, क्योंकि नौ दस फ्लॉप अगर किसी इंसान की होती हैं तो जो कॉन्फिडेंस लेवल होता है किसी नई मूवी का वो भी हिल जाता है। कंगना को ये बात भी यहाँ पर सीखनी होगी कि शायद आ, ऐसा नहीं है कि जो इनसाइडर होते हैं उन्हीं को चांसेस मिलते हैं। अगर आपको भी नौ दस मूवीज़ फ्लॉप करने के बाद और चांसेस मिलते जा रहे हैं तो it's a fair game. तो जो आप बताते हैं गेम कि आपके साथ अनफेयर हुआ है, लोगों के साथ अनफेयर हुआ, इतना अनफेयर नहीं होता। हर बंदा किसी न किसी के नाम को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करता है जो जनता में फेमस होता है। तो मैं आपको बताता हूँ, दो हज़ार चौदह में मैम चढ़ती कलाओं में थी, उनकी क्वीन आई और उसके बाद रिवॉल्वर रानी फेल हो गई। दो हज़ार पंद्रह में उनकी बहुत बड़ी हिट आई तनु वेड्स मनु रिटर्न्स, और उसके बाद I love you, कट्टी बट्टी, अंगली, ये सब फ्लॉप हो गई। दो हज़ार सत्रह में सिमरन फ्लॉप, रंगून फ्लॉप, दो हज़ार उन्नीस में जजमेंटल है क्या, ये फ्लॉप। फिर उसके बाद मणिकर्णिका जो उनका था जिसका उन्होंने प्रोडक्शन हाउस भी खोला वो भी फ्लॉप। फिर पंगा फ्लॉप दो हज़ार बीस में, दो हज़ार इक्कीस में अगेन बहुत बड़ा डिजास्टर।
थलाइवी और 2022 के अंदर आते आते उनकी जो दसवीं मूवी है Dhaakad, ये भी सुपर डुपर फ्लॉप हुई है। ये biggest flop of I think Bollywood के अंदर इसका नाम आ चुका है, क्योंकि अगर पहले दिन अगर आप इतने बड़े स्टार होते हैं और आपको ओपनिंग भी नहीं मिलती है, इसका मतलब है you are rejected out and out. Reason कुछ भी हो, रीज़न आप लोगों को भी मेरे से ज़्यादा पता होगा कि आपने ये मूवी क्यों नहीं देखी, क्योंकि मैं सपोर्ट करूँ ना करूँ, मैं मेरा जो भी ओपिनियन हो, आपका ओपिनियन मेरे से ज़्यादा मैटर करता है कि आपने वो टिकट क्यों नहीं ली। तो आज आप ही आंसर करोगे कि कमेंट बॉक्स में जाके कि आपने उसकी टिकट क्यों नहीं खरीदी और क्यों हमने कार्तिक आर्यन की मूवी, जो कि भी एक आउटसाइडर है, अपने दम खम पे कुछ बनाने की कोशिश कर रहा है, और उसको बॉक्स ऑफिस जो रिजल्ट आया वो तो ताबड़तोड़ तरीके से आया, मतलब स्काई हाई जा रहा है उसका आ, सारा का सारा तामझाम। तीन दिन के अंदर उसने पचपन छप्पन करोड़ रुपए तो ऑफिशियल नंबर्स आ चुके हैं। तो कंगना मैडम की जो ये कंट्रोवर्सीज हैं, जहां पर ये क्लियर हो गया कि सोशल मीडिया पे जितना मर्जी चूचा चूचा कर लो और आपको सपोर्ट वहां दिख जाती है, लेकिन वो बॉक्स ऑफिस पे रिफ्लेक्ट नहीं करती है। तो ये भी कौन, ये जिनको लगता है ना कि सोशल मीडिया मेरा बस मीटर बहुत ज़्यादा हाई हो गया तो मेरी पिक्चर चल जाएगी, तो ऐसा नहीं है। ये सबसे बड़ा डिजास्टर हुआ है। इसका टोटल कलेक्शन जो चार दिन का हुआ है वो मुश्किल से सवा तीन करोड़ रुपए हुआ है। It is a complete wash out. और पहले दिन सबसे ज़्यादा हैरानगी की बात है कि आपको 1.2 करोड़ रुपीज़ का ओपनिंग मिला है, which means people did not wanted to see it. तो आप जितना मर्जी सोच लें कि कि इतना ज़्यादा जो जैसे कहते हैं ना धमाका ही था कि भाई Dhaakad आने वाली है, Dhaakad आने वाली है, Dhaakad आने वाली है, it went down the drain. तो मुझे लगता है कि उनको अपनी इमेज करेक्शन का आ, के बारे में कुछ सोचना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से वो कॉन्ट्रोवर्शियल एक औरत बन गई है कि सिर्फ कंट्रोवर्सी ही होगी, कुछ हैप्पी न्यूज़ नहीं होगी, तो लोगों को ये जमता नहीं है। लोगों को लगता है कि यार हो गया, लड़ाई झगड़ा हो गया, अब आगे बढ़ो, कुछ अच्छा भी बताओ, कुछ अच्छी बातें करो, किसी पे ताने, उस पे ताने, ये ताने, हो गया, हम समझ गए, ठीक। कभी कभी हो गया, आपको अगर कोई बहुत इंपॉर्टेंट बात बोलनी है, आपने सोशल मीडिया का सहारा लिया और आपने बात कर ली। ये नहीं कि हर चीज़ ही नेगेटिव है दुनिया के अंदर, तो उस वजह से शायद लोगों को थोड़ा थोड़ा पिंच हो रहा है। अगर कोई और रीज़न भी आपने अगर नोटिफाई किया है, आपको लगता है कि आपने आइडेंटिफाई कर लिया है, तो ज़रा कमेंट बॉक्स पे डालो कि क्यों ये मूवी सुपर डुपर रिजेक्ट हुई है और सुपर डुपर फ्लॉप में इसका बुलंदियों पे नाम आएगा। आज से पहले बॉलीवुड के बारे में बोला जाता है कि अगर त्रिमूर्ति जैसी मूवी मत बनाना, क्योंकि वो सुपर डुपर अटर फ्लॉप थी। अब उसका जो नामकरण है वो चेंज हो गया है, बोलते हैं कि यार Dhaakad जैसी मूवी मत बनाना। ऐसा क्यों हो गया, कमेंट करके बताओ। Bye bye.